हलो स्टुडेंट्स विल्कम टू चिप संकर जिक्के जी इसमेक और फिर सब सभी का स्वागत दितों स्टुडेंट्स आप लोगों चल रहा था पारा मेडिकल इंपॉर्टेट्ट क्यूशन बायलोजी का आज बायलोजी का दूसरा वीडियो दूसरा टॉपिक यानि इंपॉ देखिए आपको पीडियो पिडियो已經 घैएगा तो आ स्कृण पर कोशन आते जाएगा आप हो सके तो निख रिखते जाईएगा तो पहला कॉशन है पहला कोशन है कि मनुस के सरीर का ना nữa मनुस के सरीर का तन कि रिखना होता है 37 certified कंउस्पास उसके बाद कह रहा है दुसरा में कि बनस्पती बिग्यान के जनक कौन है तो बनस्पती बिग्यान के जनक है थियो फ्रेडस उसके बाद अगला कोशन कह रहा है कि भोजन का उर्जा में परिवर्तन कोशका के किस भाग में होता है तो किस भाग में होता है माइटो कॉंड्रिया में होता है उसके बाद कह रहा है कोशिका सिधान्त का परतिपादन किस बैग्यानिक ने किया था तो सलाइडन और श्वान ने कोशिका सिधान्त का परतिपादन किये थी उसके बाद अगला कोशन कह रहा है यूरेसील किस में पा प्रकास का सुरूत क्या है तो क्या है इलेक्ट्रोन मास्क्रोस्कोप में प्रकास का सुरूत तो इलेक्ट्रोन कीरन उसके बाद कहा रहा है सत्मा में पेप्टाइड बंद किसके बीच में उपस्तित होता है तो पेप्टाइड बंद जो होता है वह आपका अमीनो आमल के मेंदार होता है तो Cambium उसके बाद कह रहा है कि भारत में Norman Bear Log किसलिए परसिध है तो Harit Kranty के लिए किसलिए Norman Bear Log इस्तित है यानि परसिध है तो आपका हो जागा यहां पर Right Answer Harit Kranty के लिए उसके बाद अगला Question कह रहा है कौन सा उतक पादपो में जल के परिवाहन का कार्ज करता है तो जल के परिवाहन का कार्ज कौन करता है जयलम करता है जयलम जोड में होता है जो क्या करता है कि जल से खनीज लमन और मिटी से ले जाता है जले को ले जाता है पतियों तक जहां फिलोयम में फिर बने हुए भोजन को फिलोयम क्या करता है आन भाग तक ले जाता है तो यह पर राइट एंसर क्या हो जाए परिवान कौन सा काम करता है जलका तो जैलम उसके बाद आगला कोशन कह रहा है कपास के रेशी पौधे की किस भाग में पाया जाते है कपास का जो रेशा है पौधा के किस भाग में पाया जाता है तो वह आपका बीजो पर अधी चर्मी रोम क्या बीजो पर अधी चर्मी रोम उसको बोलते है उसके बाद है स्वसन मूल या नए मेटोफर किस पोधे में पाई जाती है स्वसन मूल या नए मेटोफर किस पोधे में पाई जाती है तो जूशिया उसको बद अगला कह रहा है कि चंदन को शमांता क्या माना जाता है तो चंदन को माना जाता है आंसिक मूल पर जीवी आगे कह रहा है कि गन्ना और गेहों में किसके द्वारा प्रागन होता है तो गन्ना और गेहों में किसके द्वारा प्रागन होता है हावा द्वारा बासपोस सर्जन मापी यांतर कौन सा है तो बासपोस सर्जन मापने के लिए जो यांतर है उसका नाम है पोटो मीटर उसके बाद अगला कोशन कह रहा है आपका कि सबसे बड़ी आँखे सबसे बड़ी आँखे किस अस्तंधारी प्रानी की होती है तो हीरन उसके बाद कह रहा है कि कार्वन डायोकसाड CO2 के उच सरजन में सरवाधीक योगदान करने वाला देश कौन सा है तो संजुक्तराज अमेरिका इस सबसे ज़्यादा CO2 उच सरजन करता है संजुक्तराज अमेरिका उसके बाद कह रहा है कि बाटनी सब्द की उत्पति किस भासा के सब्द से हुई है तो बाटनी सब्द की उत्पति है वो ग्रीक भासा के सब्द से हुई है यानि काराकिस भासा के सब्द से हुई है तो ग्रीक उसके बाद कोशन है कि पौधे के आंत्रिक सनरचना काधियन कहलाता है पौधे की आंत्रिक सनरचना काधियन कहलाता है और इसका PDF का लिंक हम description में दे दिये हैं, वहां से download कर लिजे, अगर किसी भी बच्चों को problem होती है PDF download करने में, तो हमारा WhatsApp नंबर आपको screen पर दिख्राए, उस WhatsApp नंबर पर message करके PDF ले सकते हैं, मिलते हैं नेक्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिएगा.